ये है Digboi शहर और अभी हम हैं सेनेटरी म्यूजियम में, जो Digboi में ही है और ये तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट आसाम में है, नॉर्थ ईस्ट में। और अभी हम हैं जहाँ पे सबसे पहली बार एशिया का कुआँ खोदा गया था ऑयल निकालने के लिए, वो जगह है ये Digboi. यहाँ पे बताते हैं कि अंग्रेज़ चाय की खेती करने के लिए आए थे, लेकिन कहीं से हाथी के पैर में बार बार उन लोगों को ऑयल देखने को मिल रहा था। तो उन लोगों ने पता लगा कि आखिर में इन हाथियों के पैरों में ये तेल आ कहाँ से रहा है। फिर जब पता लगाया, सर्च किया, तो महीने दो महीने में सर्च कर पाए और पहली बार यहाँ पे ये देखिए, ये है तेल का कुआँ। यहाँ पे पहली बार खुदाई हुई थी जहाँ से निकला था तेल, कच्चा तेल। और बगल में ही है रिफाइनरी सिस्टम, यहाँ से रिफाइन किया गया था। ये कुआं अभी बंद कर दिया गया है क्योंकि यहाँ का तेल सूख चुका है, लेकिन अभी और कुओं से तेल निकल रहा है यहाँ पे। तो ये रिफाइनरी सिस्टम का काम चल रहा है यहाँ Digboi में, लेकिन उतनी मात्रा में नहीं। और ये पूरा ये म्यूज़ियम है, बहुत ही खूबसूरत म्यूज़ियम है। यहाँ पे गाड़ियाँ रखी हुई हैं, आग बुझाने वाला रखा हुआ है और उधर कई ऐसी मशीनें हैं जो कुएँ से तेल वगैरह प्रोसेस करके फिर निकालती थी। तो हर एक मशीन का अलग अलग काम होता था। ये कुआं 1901 में पूरी तरह से खोदा गया था और बताते हैं कि इसको जो सर्च किया गया था वो अट्ठारह में सर्च किया गया था इस कुएं को, लेकिन इसमें प्रोसेस का काम बहुत तेज़ी से 1901 से स्टार्ट हुआ। तब से Digboi पूरे भारत में ही नहीं पूरे विश्व में फेमस हो चुका है। और बता दें कि एशिया का सबसे पहला कुआं खोदा गया था 1901 में। इधर की तरफ पूरा बॉयलर बना हुआ है और इधर की तरफ यही हम बता रहे थे कि इस रस्सी को जस्ट कुएं के बगल में ही रखा गया है। मान लीजिए कोई हेल्प की जाएगी तो वहाँ पे लिखा हुआ है डिकोकिंग स्टीम विंग विंच। ये रस्सी स्टील की बनी हुई है और ये पूरी घूमती है, रोलिंग वाली रस्सी है, बहुत मजबूत है जिससे हेल्प किया जाता है। और उधर वो आग बुझाने वाला है सिस्टम। और यहाँ पे भाई साहब इस मशीन को ऑपरेट कर रहे हैं तेल को निकालने के लिए। और पहले के समय में ये बजाज के पहले स्कूटर जो चला करते थे यहाँ पे रख दिया गया है। और उधर पुरानी गाड़ियाँ रखी हुई हैं जिस पे लिखा हुआ है फोम फायर टेंडर, ये आग बुझाने के लिए गाड़ी रखी गई है। और ऊपर लिखा हुआ है oil India limited और government of India enterprises, discovery well number one Digboi oil field. और इन नीचे लिखा हुआ है Digboi sanitary museum discovery well number one. सबसे पहला, पूरे एशिया का सबसे पहला ये कुआं है। अच्छा, अभी भी यहाँ पे ये तेल निकलता रहता है?
हाँ, गर्म दिन में ज़्यादा निकलता है, गर्म दिन में निकल के आते रहता है। तो इसके लिए
अच्छा, ये परमानेंट यहाँ पे तेल का कुआं है और भाई बता रहे हैं कि इस नाले से तेल रिस रिस के आता रहता है, इसीलिए यहाँ पे माचिस वगैरह मना है बिल्कुल। क्यों भाई?
ये तेल है क्रूड ऑयल, इसी से पेट्रोल डीजल मोम।
अच्छा, ये कच्चा तेल है।
हाँ, ये कच्चा।
तो भैया ये निकलने वाला कुएँ से कच्चा तेल है, इस तरह से इस कलर में। क्या ब्लैक कलर में ही निकलता है क्या ये?
हाँ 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 इस कलर।
अच्छा इसको फिर पूरी रिफाइन करके इसके बाद प्रोसेस में लाया जाता है।
हाँ हाँ।